नमस्कार दोस्तों, upscmaster में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक रहेगा samvidhan ki prastavana, preamble of the Constitution, और इसमें भी हम ये चर्चा करेंगे क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है। मित्रों, मेरा नाम है मनोज तोषीयान और आप मुझे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। इस प्रश्न पर हम चर्चा करने से पहले कुछ बेसिक्स पॉइंट्स क्लियर करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है, देखिए, जिस उद्देशिका की हम बात कर रहे हैं, उद्देशिका मतलब हम भारत के लोग भारत को एक संप्रभु, प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथनिरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसमें समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता, अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1949 को एतद्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। इसकी जो मैं बात कर रहा हूं, तो ये जो प्रस्तावना है, इसे जो है, ये प्रस्तावना तैयार हुई थी एक उद्देश्य प्रस्ताव द्वारा, जिसे जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में प्रस्तुत किया था। और दूसरा जो इसका बेसिक पॉइंट है वो ये है कि 17 अक्टूबर 1949 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने एक प्रस्ताव संविधान सभा में रखा था कि प्रस्तावना को संविधान के भाग के रूप में ही स्वीकार किया जाना चाहिए, अर्थात जो हमारा संविधान है वो प्रस्तावना से लेकर आगे तक होना चाहिए, जो चर्चा हो रही है आर्टिकल 395 तक। नेक्स्ट देखिए, 26 नवंबर 1949 को संविधान बनकर तैयार हुआ और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के प्रस्ताव के मुताबिक प्रस्तावना को संविधान के साथ ही स्वीकार किया गया था, अर्थात जो हमारा संविधान था वो प्रस्तावना से लेकर अनुच्छेद 395 तक था। ऐसा किसी प्रकार का कोई प्रश्न ही नहीं था कि आर्टिकल 1 से लेकर 395 तक है या प्रस्तावना से लेकर अनुच्छेद 395 तक है, कि एक, एक अवधारणा थी कि हमारा जो संविधान है वो है प्रस्तावना से लेकर अनुच्छेद 395 तक। देखिए, हमारी जो प्रस्तावना है इसका एक अपना दर्शन है, ये कुछ चीजें दर्शाती है। सबसे पहले दर्शाती है शक्ति का स्रोत, फिर ये दर्शाती है राज्य की प्रकृति, फिर दर्शाती है संविधान के उद्देश्य और अंत में दर्शाती है संविधान के लागू होने की तिथि। देखिए, शक्ति का स्रोत, प्रस्तावना के शुभारंभ में ही ये कहा गया कि हम भारत के लोग, अर्थात संविधान की शक्ति का जो स्रोत है वो कौन है, वो प्रस्तावना बताती है कि भारत के लोग हैं। फिर ये बताती है राज्य की प्रकृति, वो बताती है कि भारत कैसा है, भारत जो है प्रभुत्व संपन्न है, भारत समाजवादी है, भारत एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है, भारत एक लोकतांत्रिक राष्ट्र है और भारत एक गणराज्य है।
देखिए मित्रों, पीटी जो है, पीटी में कई बार ये सीरियल लगाने को आ जाते हैं, तो आप इसी सीरियल में इसको याद करेंगे। फिर ये ये दर्शाती है संविधान के उद्देश्य क्या है कि यहाँ लोगों को न्याय मिले, स्वतंत्रता मिले, समता मिले और बंधुत्व मिले। और अंत में दर्शाती है संविधान के लागू होने की तिथि जो क्या है, 26 नवंबर 1949। लागू होने या अंगीकृत होने की तिथि समझाती है, वो क्या है, 26 नवंबर 1949। अब इसके उपनाम भी हैं samvidhan ki atma, संविधान की कुंजी और संविधान का हृदय जो है वो प्रस्तावना को ही कहा जाता है। कृष्ण स्वामी अय्यर जो संविधान सभा में सदस्य थे, उन्होंने कहा है कि प्रस्तावना हमारे दीर्घकालिक सपनों का विचार है। के एम मुंशी, आप जानते ही हैं, प्रारूप समिति के एकमात्र कांग्रेसी सदस्य थे, इन्होंने कहा है कि हमारे संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य का भविष्य फल ही प्रस्तावना है। अर्नेस्ट बार्कर ने कहा है कि संविधान का जो कुंजी नोट है वह प्रस्तावना है। देखिए मित्रों, यदि चर्चा की जाए प्रस्तावना की, तो प्रस्तावना दुनिया में सबसे पहली बार अमेरिका के संविधान में अपनाई गई थी। अमेरिका का दुनिया का पहला लिखित संविधान है। उस संविधान के बाद दुनिया के विभिन्न देशों में संविधान बने और अधिकांश देशों में अमेरिका से ही प्रेरणा ली गई और प्रस्तावना को स्वीकार किया गया, जिनमें से भारत भी एक है। इस प्रस्तावना का अपने आप में महत्व भी है। सबसे पहला महत्व है कि यह प्रस्तावना शासन प्रणाली के स्वरूप को स्पष्ट करती है कि प्रणाली कैसी है, प्रभुत्व संपन्न है, लोकतांत्रिक है, गणराज्य है और तमाम तरह की चीजें। इसके अलावा संविधान के ध्येय को स्पष्ट करती है, बताती है कि हाँ, जो इसका उद्देश्य है संविधान का लोक न्याय मुहैया कराना है, ये सारी चीजें स्पष्ट करती है। इसके अलावा यह जो है संविधान की शक्ति के स्रोत को स्पष्ट करती है और बताती है कि हम भारत के लोग, अर्थात बताती है कि भारत में लोक संप्रभुता है। इसके अलावा यह जो है संविधान को अंगीकृत करने की तिथि को स्पष्ट करती है, जो बताती है कि 26 नवंबर 1949 है। इसके अलावा जो प्रस्तावना है वो संविधान के संचालन में प्रकाश स्तंभ का कार्य करती है। अब वो कैसे करती है कि मान लीजिए किसी अनुच्छेद में का कोई शब्द है, उसके कई मीनिंग है, तो ये देखा जाता है कि प्रस्तावना के अकॉर्डिंग कौन सा शर्ट बैठता है, तो उसी को अपना लिया जाता है। इसके अलावा देखिए हम ये क-, ये जो है इसके माध्यम से हम संविधान निर्माताओं के विचारों को जान सकते हैं। मतलब संविधान निर्माता जो लगे हुए थे, संविधान सभा में जितने भी सदस्य बैठे हुए थे, उन सब ने मिलकर प्रस्ताव देखा, इसको 10 20 100 बार पढ़ा, तब जाके इसको एक्सेप्ट किया। तो हम इससे जो है संविधान निर्माताओं के विचारों को जान सकते हैं। इसके अलावा सबसे मेजर पॉइंट, हम सं-, प्रस्तावना को संविधान के विस्तार के रूप में देख सकते हैं। हम ये कह सकते हैं कि ये जो ये समरी लिखी है इस प्रस्तावना, इसी का डिस्क्रिप्शन जो है आगे आर्टिकल वन टू थ्री, आर्टिकल 395 तक है। नेक्स्ट, देखिए, इस प्रकार का जो प्रश्न है, क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है, ये उठा था सबसे पहली बार, ये देखने को मिला था बेरुआड़ी बनाम भारत संघ इस वाले मामले में। और यदि इस प्रश्न को हमें डीपली देखना है, इसका विस्तार से अध्ययन करना है, तो तीस तीन केस हमें यहाँ देखने हैं। सबसे पहले हमें देखना है बेरुआड़ी बनाम भारत संघ उन्नीस सौ बासठ, और फिर हमको देखना है गोलकनाथ बनाम भारत संघ उन्नीस सौ सड़सठ, और अंत में हमको देखना है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर। क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है? अर्थात इन तीनों केस स्टडी के माध्यम से हम ये जानेंगे कि जो प्रस्तावना है वो, जो हमारा संविधान है वो प्रस्तावना से लेकर अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे तक है, या जो हमारा संविधान है वो अनुच्छेद एक से लेकर तीन सौ पंचानवे तक है। यही हमारा मूल प्रश्न है आगे का इस वीडियो में। चलिए सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं एक मामले को, बरुवाडी मामला उन्नीस सौ बासठ। देखिए आप ये मैप देखिए, मैप पे ये जो है ये उस दौरान पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था और एक अंतः क्षेत्र बना हुआ था। अंतः क्षेत्र उसका नाम था बेरुआड़ी। ये वाला आप पॉइंट आउट करके इसको देख सकते हैं। अंतः क्षेत्र क्या है कि वह ऐसा क्षेत्र होता है कि वो हिस्सा तो हमारा है परंतु किसी दूसरे देश की भौगोलिक सीमा में है। तो इन अंतः क्षेत्रों के चलते विभिन्न प्रकार के डिस्प्यूट रहते हैं। हमने बांग्लादेश के साथ इसी प्रकार का डिस्प्यूट सोल्व किया है अभी सोवियत संविधान संशोधन के माध्यम से, आप उसको देख भी सकते हैं। अभी भारत सरकार ये चाहती थी कि इस प्रकार के डिस्प्यूट को सुलझा दिया जाए। देखिए आप अलग मैप देखिए, उसमें थोड़ा सा आपको क्लियर नजर आएगा। ये वाला, ये वाला मैप देखिए, इसमें यहाँ पे ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पे, यहाँ बेरुआड़ी था। अब यहाँ जो है नेहरू सरकार विचार कर चुकी थी कि आदान प्रदान कर दिया जाएगा, बेरुआड़ी का जो क्षेत्र है वो पाकिस्तान को दे दिया जाएगा और उसके बदले जो उसके अंत क्षेत्र हैं हमारे यहाँ पे वो ले लिए जाएंगे। अब इस प्रकार का प्रस्ताव संसद में चल रहा था और इसकी भनक जो है बेरुआड़ी के लोगों को लगी थी, वहां भी जागरूकता फैल चुकी थी। तो बेरुआड़ी के लोग जो है वो इकट्ठा हो गए थे और वो भारत से अलग नहीं होना चाहते थे, उनकी जो आत्मा जुड़ी हुई थी वो भारत के साथ थी। अब बेरुआड़ी के लोग जो है एक नारा दे रहे थे, बुलंद कर रहे थे, वो था खून देई जान देई पर बेरुआड़ी ना देई। मतलब खून देई जान देई पर बेरुआड़ी ना देई। अब ये मामला इतना संगीन हो गया कि बेरुआड़ी के लोगों ने एक अपने खून से पत्र लिखा और जो, जो प्रेसिडेंट थे, मिस्टर प्रेसिडेंट जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, उनको खून से भरा एक पत्र लिखा, इसी टाइप की अपनी समस्या को बताया। अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांगी कि भाई ये हो क्या रहा है। और सुप्रीम कोर्ट में मामला आ गया तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है इस पर सुनवाई की और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई करते हुए ये कहा कि भले ही प्रस्तावना संविधान की कुंजी हो परंतु इसे संविधान का भाग नहीं कहा जा सकता। अर्थात इस डिसीजन में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान सभा की भावना को मानने से इनकार कर दिया था, जो भावना थी संविधान सभा की कि प्रस्तावना संविधान के भाग के रूप में शामिल है।
नेक्स्ट देखिए, ये मामला चला गया, मतलब इस मामले में, Baruwadi मामले में मान लिया गया कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। हमारा जो संविधान है वो अनुच्छेद एक से लेके अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे तक है। ये, ये क्लियर हो चुका था Baruwadi बनाम भारत संघ 1962 के मामले में। देखिए, अब सरकार आती रही, चलित रही, और ये जो है नेहरू चले गए, तो नेहरू के बाद जो है शास्त्री जी भारत के प्रधानमंत्री बने। शास्त्री के बाद जो है आयरन लेडी इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी। तो आयरन लेडी जो इंदिरा गांधी थी वो, वो कुछ समझती नहीं थी किसी को भी, मनमर्जी शासन करती थी और बिल्कुल तानाशाह बन के उन्होंने शासन किया है। अब इन्होंने जो है मतलब अब इन्हीं के शासनकाल में हमको देखने को मिलता है कि सर्वोच्च न्यायालय या न्यायपालिका और कार्यपालिका में द्वंद्व का शुभारंभ हो गया था। अब देखिए, गोलकनाथ मामला हुआ था 1967 में। अब इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने ये डिसीजन दिया था कि राज्य मौलिक अधिकारों को संशोधित नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि जो सरकार थी वो मौलिक अधिकारों के साथ हस्तक्षेप कर रही थी। तो इसका डिसीजन ये आया था कि राज्य जो है वो किसी भी परिस्थिति में मौलिक अधिकारों का संशोधन नहीं कर सकता। तो यहां से इसी मामले से देखने को मिला था कि जो न्यायपालिका है, न्यायपालिका और जो कार्यपालिका है, कार्यपालिका का विवाद जो है वो प्रारंभ हो चुका था। तो इस विवाद के पश्चात जो संसद थी, इंदिरा गांधी थी, उन्होंने जो है 24वां संविधान संशोधन 1971 पारित किया था और उसमें यह स्पष्ट किया था कि संसद संविधान के किसी भी भाग को संशोधित कर सकती है। मतलब गोलकनाथ मामले का जो प्रभाव था उसको समाप्त करने के लिए ही 24वां संविधान संशोधन आया था। उसमें यह कहा गया था कि संसद संविधान के किसी भी भाग को संशोधित कर सकती है, इंक्लूडिंग द फंडामेंटल राइट, मतलब उसमें फंडामेंटल राइट भी शामिल है। अब इसके अलावा 25वां जो है, अब देखिए इसी के चल, सॉरी, 25वां संविधान संशोधन 1971 में इसमें जो है ये कहा गया कि राज्य किसी भी संपत्ति का अधिग्रहण कर सकता है। इस प्रकार के जो संविधान संशोधन थे वो इंदिरा गांधी की सरकार द्वारा किए जा चुके थे। नेक्स्ट, अब देखिए ये केस मोस्ट इंपोर्टेंट है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973। क्यों इंपोर्टेंट है? क्योंकि इसने वो सारे डाउट्स क्लियर कर दिए थे संविधान के बारे में जो अब तक चले आ रहे थे। अब देखिए सबसे पहले इस केस को हम जानने से पहले हम ये जानेंगे केशवानंद भारती कौन थे। केशवानंद भारती जो थे वो केरल में मठाधीश थे, मतलब केरल में क्या थे वो? मठाधीश थे, मठाधीश। अब जो केरल सरकार थी वो भूमि सुधार कर रही थी। अब इनका बहुत बड़ा मठ बना हुआ था, तो अपने भूमि सुधार के चलते जो सर, सरकार थी वो केशवानंद भारती के मठ में हस्तक्षेप कर रही थी। मतलब वो चाहती थी कि जमीन इधर से इधर हो जाए, तमाम तरह की चीजें।
तो इन्हीं के एक सलाहकार थे, उनका नाम था पालकीवाला, एन पालकीवाला, आपने सुना भी होगा, यही इस कहानी के हीरो हैं और बहुत बढ़िया कैरेक्टर इनका रहा है, मतलब प्रोफेशनली। अब पालकीवाला ने केशवानंद भारती को यह सलाह दी कि आपका वॉयलेशन हो रहा है, आपके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, अनुच्छेद 26 का आपका उल्लंघन हो रहा है। अब अनुच्छेद 26 क्या है कि जो धर्म की स्वतंत्रता व्यक्तिगत रूप से प्रदान की गई है एक आम आदमी को, वही किसी ट्रस्ट या संस्था को प्रदान की गई है अनुच्छेद 26 में। अब अनुच्छेद 26 ये बोलता है कि, कि जो धार्मिक ट्रस्ट है या कुछ भी है या संस्था है, उसको रिलीजियस प्रॉपर्टी एक्वायर करने का, मैनेज करने का प्रॉपर अधिकार है। ये 26 की बात करता है, ये 26 बात करता है। तो पालकीवाला ने कहा कि आप पिटिशन फाइल करो कि आपके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। तो केरल जो हाई कोर्ट है वहां इस प्रकार की पिटिशन फाइल की गई। अब ये मामला चूंकि संवैधानिक मामला हो गया तो ये जो है केरल हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट चला गया। तो सुप्रीम कोर्ट में जो है तेरह न्यायाधीशों की एक बेंच बैठी, अब तक की सबसे बड़ी ये जो है पीठ मानी जाती है। इसमें जो डिसीजन रहा वो सात अनुपात छह का रहा, मतलब इन डिसीजन के समर्थन में सात जज थे और छह जजेस बिल्कुल अलग थे। तो यहां जो है सर्वोच्च न्यायालय ने अपना डिसीजन बदल दिया। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह स्पष्ट किया कि प्रस्तावना संविधान का भाग है, क्योंकि जब अन्य सभी प्रावधान अधिनियमित किए जा चुके थे उसके बाद ही प्रस्तावना को अलग से पारित किया गया। मतलब यहां जो है जो बरुवाडी मामला था, बरुवाडी मामले को पलट दिया गया और सर्वोच्च न्यायालय ने यह स्पष्ट किया कि प्रस्तावना संविधान का भाग है, अर्थात जो हमारा संविधान है वो प्रस्तावना से लेकर अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ तक है। परंतु सर्वोच्च न्यायालय ने यह स्पष्ट किया कि तीन तथ्यों को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। सबसे पहला तथ्य क्या है कि प्रस्तावना शक्ति का स्रोत नहीं है, शक्ति का स्रोत कोई उपबंधी हो सकता है, अर्थात मतलब कि, कि जो पावर छिपी है वो किधर छिपी है, अनुच्छेद तीन एक से लेकर तीन सौ पचानवे तक। इसके अलावा यह स्पष्ट किया कि सरकार यदि चाहे, केंद्र सरकार चाहे तो वह अंकुश नहीं लगा सकती प्रस्तावना के आधार पर, मतलब इसके आधार पर विधानमंडल की शक्तियों पर अंकुश नहीं लगाया जा सकता। यह दूसरा पॉइंट क्लियर किया। साथ ही यह स्पष्ट किया कि जब किसी अनुच्छेद में कोई ऐसा शब्द आए जिसके अर्थ संदिग्ध हो तो उस अर्थ को स्वीकार किया जाएगा जो प्रस्तावना को संतुष्ट करता हो।
मतलब उस अर्थ का सही मीनिंग निकालने में प्रस्तावना का सहयोग लिया जाएगा या उसकी सहायता ली जाएगी, यह सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया। मित्रों, आगे केशवानंद भारती का जो मामला हम देखेंगे वो बड़ा डीप पढ़ेंगे, मौलिक अधिकारों का जब चैप्टर पढ़ेंगे आगे। देखिए, अब तक तो केशवानंद भारती तक तो ये था कि प्रस्तावना संविधान का भाग ही नहीं है, परंतु केशवानंद भारती मामले में स्पष्ट हो चुका था कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। तो जहां अब तक प्रस्तावना शाश्वत थी, अर्थात उसमें संशोधन किया जा सकता, किया नहीं जा सकता था, तो अब ये प्रश्न उठा कि क्या प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है। तो इस मामले को भी सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया कि सामाजिक आर्थिक न्याय को ध्यान में रखते हुए आर्टिकल 368 के तहत इसको संशोधित किया जा सकता है। अब इस पर भी 368 क्या है वो हम आगे चर्चा करेंगे। अब इसी डिसीजन को, प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 जब पारित हुआ तो उसमें प्रस्तावना भी संशोधित की गई और प्रस्तावना में तीन नए शब्दों को शामिल किया गया, अखंडता, पंथ निरपेक्ष और समाजवादी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।